ये देखो भाई, चलती फिरती रसोई एक बाल्टी करेगी पूरे किचन का काम और इसके अंदर के खुफिया राज जानकर तो आप भी हैरान रह जाएँगे।
पुराने जमाने में जब ट्रेवलिंग के साधन नहीं हुआ करते थे, बैलगाड़ी और ऊँट गाड़ी इस तरह के साधन होते थे तो लोगों को महीनों लग जाते थे, दिनों लग जाते तो वो लोग कैसे खाना खाते थे और कैसे बनाते थे तो हम दिखाने जा रहे हैं।
जी।
तो अब खजाना खुलने के लिए जा रहा है, दर्शक हैं वो तैयार हो जाएँ देखने के लिए क्या क्या चीज़ देखने को मिलेगी।
जी।
सर, इसमें अपन आटा गूंद लेंगे और सर ये आ गए अपने तीन गिलास।
बिल्कुल।
ये चीज़ क्या काम आ सकती है सर, आप बताएँगे जरा?
हमारी समझ से परे है, आप ही बता दीजिए।
चलिए सर, इसका जब पार्ट आएगा तो आपको बताया जाएगा। और सर, ये संडासी बोलते हैं हमारी भाषा में। ये ये सर, ये क्या चीज़ है?
ये भी हमको नहीं पता।
सर, इनके जैसे जैसे पार्ट आते जाएँगे, ये स्पून आ गई, ये आपकी सर्विस स्पून आ गई है सर तीन।
जी। बिल्कुल।
और अभी सर देखेंगे कि थाली कितनी आ गई। तो सर लीजिए, एक थाली, दो थाली, ये तीन थाली और ये चार थाली आ गई सर अपनी।
दो थाली। मत
दही काय में डालेंगे सर? कटोरी में। और चार कटोरी दही के लिए आ गई सर।
बिल्कुल।
अब अपन सर दाल भी लेंगे साथ में, और ये चार कटोरी दाल के लिए आ गई सर।
क्या बात है। सर, अभी ये बाल्टी पूरी भी नहीं खोली, इसके अंदर सोलह कटोरी, चार प्लेट, तीन गिलास, आटा गोंदने की बहुत सारी चीज़ें निकल चुकी है, चम्मच वगैरह।
अब और सब अब आप ये देखिए कि ये इक्विपमेंट कैसे तैयार होता है।
हाँ
ये मैंने एक पीस उठाया है, ये ऐसे मैं इसको फिट कर रहा हूं।
हाँ।
अब कुछ समझ में आ रहा है सर क्या हो गया ये?
ये सर बेलन बनेगा इसका।
बिल्कुल सर, पीतल का बेलन आप पहली बार देख ले जा रहे हैं, और फोल्डिंग, वो भी फोल्डिंग बेलन पीतल का।
फोल्डिंग।
पुराने जमाने में रोटी में भी इंजॉय होता, अभी आपको दिखाएँगे कि रोटी में इंजॉय कैसे होता था।
अच्छा। ये सर चिमटे।
बिल्कुल सर, चिमटा, और चिमटे में भी देखिए सर सिस्टम है। ये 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 यहाँ यहाँ पे आ गया, तो अब ये जगह स्पेस ज्यादा लेगा, इसलिए इसमें ये एक पत्ती डाली हुई है, इसको इधर खिसका देंगे तो ये स्पेस नहीं लेगा अपने इसके अंदर।
हाँ। जी। इस बिल्कुल स्पेस नहीं लेगा।
तो देखिए सर, ये छोटी छोटी चीजें, फिर ये अपनी परात आ गई प्रॉपर आटा गूंदने के लिए। ये अपना चकला आ गया सर, चकला बेलन भी पीतल का। कि पुराने जमाने में सर इंजॉय के बहुत ज्यादा साधन नहीं हुआ करते थे। कैसी आवाज सुनाई दे रही है?
बड़ी ही मधुर और शानदार आवाज़ है सर।
तो सर ये होता था पुराने जमाने का एंजॉय, मतलब हर काम में एंजॉय करना है, अगर खाना बनाना है तो उसको एंजॉय करना है अपने को।
कैसी आवाज़ सुनाई दे रही है?
छोटी प्लेट्स और है, क्वार्टर प्लेट, राइस प्लेट, ये लीजिए सर, चार राइस प्लेट भी आ गई है सर अपने साथ, और चार दही बड़ा प्लेट आ गई सर।
अच्छा क्या बात है।
अब सर ये पीस आ गया, अब दिखाते हैं आपको फोल्डिंग फ्राई पैन। आपने कभी फोल्डिंग फ्राई पैन देखा है सर?
कभी नहीं देखी सर।
ये देखिए सर, आपका ये फोल्डिंग फ्राई पैन तैयार है सर।
ये हैंडल था जो अलग था पहले, उसके बाद ये इसके साथ अटैच हो गया है।
और सर फिर सब्जी बनाने के लिए दूध भी गर्म करना पड़ेगा अपने को। ये दूसरा टोपिया आ गया
दूसरी भी निकल गई।
और ये तीसरा टोपिया आ गया।
क्या बात है।
और ये सर आपका चौथा टोपिया आ गया।
चौथा भी निकल गया।
जो आज हम मेटल यूज़ कर रहे हैं, प्लास्टिक यूज़ कर रहे हैं, स्टील यूज़ कर रहे हैं, वो हमारे स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है।
जी।
और जो पुराने मेटल होते थे उसी में से एक ये मेटल है ब्रास, जिसका ये ट्रेवलिंग किट बनी हुई है।
ये देखिए दोस्तों, कितनी बड़ी बाल्टी है, कितने सारे बर्तन। ये तो वास्तव में एक तरीके से चलती फिरती रसोई होगी, किचन होगी।
सर आप देख सकते हैं कहीं भी जाते थे तो पत्थर तो कहीं भी अवेलेबल हो जाएँगे रास्ते में, तो किस तरह से पत्थर को चुन के चूल्हा तैयार कर लिया जाता था, खाना बना के जंगल में, और उस खाने का आनंद उठाया जाता था।
बिल्कुल। आज से कई सौ साल पुरानी कैंपेनिंग कुछ इस प्रकार से हुआ करती थी, जो एक ही बाल्टी में इतने बर्तन समा जाते थे। सर टोटल कितने बर्तन हो गए इसके अंदर?
सर इसमें 58 बर्तन हैं। आप देख पा रहे हैं कि किस तरह से एक बाल्टी के अंदर पूरा खाना रेडी हो जाएगा। उस वक्त तो सर कुछ खुराक डाइट ज्यादा होती थी क्योंकि लोग इतना वर्कआउट करते थे, लेकिन आज के हिसाब से मेरे हिसाब से आठ मेंबर भी हों तो ये सफिशियंट रहेगा सर।
जी।
अंदाजन आपको इसका वेट बता देता हूं, इसमें सर वेट है 21 केजी, 21-22 किलो वजन है सर।
21-22 किलो। क्या बात है, 22 किलो का किचन। बहुत बहुत धन्यवाद सर।
Thank you sir.